पब्लिक टीवी आपकी आवाद जो कॉंग्रेश के नेता लोकतंत्र की दुवाई देते हैं उन्ही की नेता तदकालीन प्रधामंत्री इंद्रा गांधी ने लोकतंत्र की हत्याकित्य और नागरिकों के अधिकारों का हनन किया था 25 दून के दिन आज के दिन 1975 में देश की प्रधान मंत्री ने जो अमरजन्सी लगाई थी और हमारे नागरिक अधिकारों का हनन करके एक डिक्टेटर सिर्थ ताना साहिल लागू की थी उसके बिरोध में सबी राजनितिक दलों ने प्रधासन के माद्यम से बिरोध के माद्यम से उसको समाप्त करने का उस अध्याचारी कदम को समाप्त करने के लिए लोग आगे बढ़े थे और बहुत लंबे समय तक दमन चक्र चलता रहा सरकार का और उसके बाद लोक तंतर की बिजे हुई और 77 में इंद्रा गांदी जी की हार के साथ इस काल अध्याय का समाप हुआ आज कॉंग्रेस के लोग जो लोक तंतर की दुहाई देते हैं आज ही की दिन लोक तंतर को खतम करने का कुचलने का काम कॉंग्रेस की नेता प्धान मंतरी तत्कारें इद्रा गांदी जी ने किया था लेकिन देश के लोग के शंगर्स का परिणाम था कि लोकतंत्र मजवूत हुआ और इंद्रा गांदी जी को जंता के आगे जंता के निटने के आगे जुकना पड़ा आज हम सब लोग काला दिवस के रूप में आज किस दिन को मनाते हैं जनसंख्या कानून पर बोलते हुए कैबिनेट मंत्री भुपेंदर चौदरी ने कहा कि देश में बड़ी जनसंख्या चिंता का विशह है और सभी के लिए सुविधाओं के अभाब जैसे इस्थिती उत्पन होना भी दो बच्चों का कानून मिलका पत्थर साबित होगा उन्हेंने कहा कि जो प्रदेश में सुविधाओं का अभाब है उसमें बड़ती जनसंख्या की एहम भागेदारी है मुझे ऐसा लगता है कि देश की बढ़ती आबादी हमारे आप सब के लिए चुनोती है और उसके कारण संसाधनों का भी आभाव जो देश की प्रदेश की आवसक्ताएं हैं उन आवसक्ताओं में भी कही ना कही आवादी भारी पड़ती है तो मेरा निजीमत है कि हम लोग को बढ़ती हुआबादी देश हित के लिए अपने समाज के हित के लिए इस पर नियंतरन करना चाहिए समाज को जागरूख होना चाहिए उसके लिए प्रियास करना चाहिए और सरकार को अगर बहुत आवस्यक हो तो निश्चित रूप से कानौन भी बनाना चाहिए इस दौरान धर्मांतरन कानौन पर बूलते हुए कहा कि एक शड़यंत्र के तहत धार्मिक संतुलन को बिगाडने का काम कर रहे है और प्रिलोवन दे कर पूट नीती के तहत धर्मांतरन जैसा कारे किया जा रहा है उसके लिए उत्तरप्रदेश सरकार प्रतिबद है और उनके खलाफ कारवाई की जाएगी और उनके खलाफ NSE की भी कारवाई सरकार करने जा रही है तो वहीं सरकार के दोरा भाजपाईयों से ले जा रहे केस वापसी पर बोलते हुए कहा कि जिन केसों में सरकार वादी है उनमें छोटे मोटे केसों को वापस लेने का काम किया जा रहा है कोई भी गमभीन केस वापस नहीं लिया जा रहा आपने देखा होगा जिस परकार से लोग सड्य अंत्र के तहत इस धारमिक असंतुलन को बिगालने का काम कर रहे हैं आपने देखा होगा लोग अभी भी कुटिल सड्य अंत्र करके लोग का धर्मांतरन कर रहे हैं अभी लोग पकड़े गए हैं, उनके खिलाप सुसदी धाराव में मुकदमा दर्ज करके जिल भेजा है, और माने मुख्यमंत्री के निर्देश पर उनकी संपत्ती का जबती करन का काम भी चले आर नैसे की कारवाई उनके खिलाप होगी। तो सरकार संकल्पित है, इस तरह की किसी भी कृत्ते को बरदास नहीं करेंगे, और जो लोग इस काम के पीछे हैं, इस अभी हान के पीछे हैं, उनके खिलाप सब को चिन्नित करके कारवाई की जाएगी। उस तरह के के केस बापस हुए हैं, और पूर्ब में भी होते रहें, लेकिन कोई गंभीर धाराओं वाला केस ऐसा नहीं है जो बापस हुआ हूँ, और पुरानी सरकारों का अगर आप जहान दिल वांगे पुराने लोगों को, तो उन्हें आतंगवादी उन्हें जो आतंग नहीं हो पाया हमारी सरकार ने तो जो बहुत प्राथमिक मामले में जिन में दर्ज हैं, उन्हें केस कहीं कहीं बापस लिए हैं कारेकरता हुए खिलाब तो कहीं लगता है कि पॉलिटिकल इंटर्फरेंस भी हो सकता है, इस तरी की मामले में उस दर्श्टी से नहीं देखता, मेरा कहना यह है कि इस तरह के कृत्तों के खिलाब सब को खड़ा होना चाहिए, किसी को प्रलोवन देकर, धोका देकर, उसका धर्मानतरन करना यह है, और सरकार माने मुख्यमंतरी जी के नेत्यत में उन सब विसो को रोकने के लिए संकल्पित है, हम विदी संबत कारवाई, जो भी है कारवाई करेंगे, कठोर कारवाई करेंगे, और आपने देखा होगा, सुसंगी धारा में मुकदमा दर्ज करके उने जेल वेज आया, उनके खिलाव, एनसे की कारवाई भी की जाएगी, और उनकी जो संपत्ति है, उसे भी जबत किया जाएगा, और इधर बिपक्ष ऐलिगेशन लगा रहा है कि बीजेपी जो है, जिला पंचाय तग्जैश के लिए धन पर शूर्पित दे रही है, इस तरीके का ऐलिगेशन मेरा जितना ऐसा मत है कि भारती जनता पार्टी हम लोग अपने कारकरताओं की सकर्टास और उनके संपर्कों के आधार पर और अपनी पार्टी के नेतरत के द्वारा सरकारों के द्वारा जो काम की है, उनके आधार पर हम लोग चुनाब सामाने ता लड़ते हैं, हमने के कारकरता ही जिला पंचायतों के अध्यक्स बनेंगे, आप उसका अंकरन अपने आसपास कर सकते हो, अगर अगर आप कहोगे तो मैं गिना दूँगा, हमारे यहां कोई धन पसूर नहीं है, हमने कोई बाहर से आयतित करके किसी को नहीं लड़ाया, सभी हमारे कारकरता है, और हमारे कारकरता निश्चत रूप से जीत कर चुनाब में आएंगे. पब्लिक टीवी, आपकी आवाद.